हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Carewell pharma में। तो आज हम लेकर आए हैं Microbiology की यूनिट थर्ड का लेक्चर टू। तो लेक्चर वन में हम कवर कर चुके थे morphology, classification, replication and cultivation of fungi. तो वो वीडियो आप देख के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। आज हम यही सारा कुछ पढ़ेंगे virus के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो ये पसंद आए तो आप फ्रेंड प्लीज़ एक लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर जाइए। और वीडियो बनाने में थोड़ी सी मेहनत भी लगती है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखते रहिए। तो आज आपका सारे के सारे डाउट virus के बारे में क्लियर हो जाएंगे। और चलिए हम स्टार्ट करते हैं virus को। तो हमने पढ़ा था पहले कि virus जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक सेल्यूलर होते हैं और एक होते हैं ए सेल्यूलर। ए सेल्यूलर में हम बोल सकते हैं कि एब्सेंस ऑफ सेल, मतलब क्या होता है उसमें सेल हमारा एब्सेंस होता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जो virus है हमारा वो ए सेल्यूलर कंपाउंड, ए सेल्यूलर को बिलोंग करता है। इसका मतलब ये है, ये हमारे जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक आते हैं वो हमारे सेल्यूलर के अंदर आते हैं, जिसमें हमारे जो सेल है वो अच्छी तरह से डेवलप होता है। लेकिन जो virus आते हैं वो ए सेल्यूलर के अंदर आते हैं। इसका मतलब क्या है कि इसमें ये हमारे जो हैं वो डेवलप नहीं होते हैं। इसमें सिर्फ हमारी तीन चीज़ें होती हैं, एक हमारा या तो आरएनए होगा या डीएनए होगा, इनमें से कोई एक होगा। इतना याद रखना फ्रेंड्स, ये दोनों कभी virus में एक साथ नहीं होते हैं। virus होगा तो उसमें जो न्यूक्लिक एसिड होता है उसके अंदर या तो आरएनए होगा या फिर डीएनए होगा, कोई एक होगा। इसके अलावा जो हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इस पे एक हम बोलते हैं यहाँ पे कैप्सिड, और ये हमारी प्रोटीन की लेयर से बनी होती है। अब प्रोटीन, और ये प्रोटीन करती क्या है कि ये इस न्यूक्लिक एसिड को सेफ रखती है, मतलब प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। और जब ये virus किसी और के अंदर जाता है तब क्या करती है, यही प्रोटीन जो है कैप्सिड लेयर है, ये मतलब एज ए व्हीकल काम करती है, मतलब साधन जो क्या करती है किसी और के अंदर एंटर कराती है। तो यहाँ तक हम समझ गए। अब हम इससे समझते हैं क्या है। तो virus हमारा क्या है, एक स्मॉलेस्ट इन्फेक्टियस डिसीज़ है, मतलब इन्फेक्शन करने वाला सबसे छोटा एक डिसीज़ है जो बहुत ही ज़्यादा छोटा है। और इसको हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, जो हमारा अल्ट्रा माइक्रोस्कोप, जो हमारे नॉर्मल माइक्रोस्कोप होते हैं उनकी हेल्प से हम virus को नहीं देख सकते हैं। इसके लिए हमको चाहिए इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो बहुत ही ज़्यादा अल्ट्रा स्कोप दिखाता हो, क्योंकि जो हमारा virus होता है वो हमारा बैक्टीरिया से भी दस से सौ गुना छोटा होता है, बहुत से बैक्टीरिया से। तो आप समझ सकते हैं कि कितना छोटा होगा, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म में भी बहुत ज़्यादा छोटा हो गया। अब जो virus हमारा वो किस किस से कंपोज होता है, डीएनए और आरएनए, इनमें से कोई एक होगा और साथ में क्या होगी हमारी प्रोटीन की लेयर कैप्सिड। हम अपना जनरल स्ट्रक्चर देखें virus का तो क्या है, ये हमारा देखिए यहाँ पे ये न्यूक्लिक एसिड है जिसमें आरएनए या डीएनए में से कोई एक होगी, और ये हमारी क्या है कैप्सिड, जो हमारी प्रोटीन की लेयर है। ये हमारी हाईली स्पेशलाइज्ड प्रोटीन कोट होती है, मतलब बहुत ज़्यादा स्पेशल होती है, जो क्या करती है, जो हमारा जेनेटिक मटेरियल है इसको प्रोटेक्शन देती है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। तो अब हम चलिए आगे देखते हैं, जो virus हमारा होता है वो क्या होता है, ऑब्लिगेट पैरासाइट्स होते हैं। ऑब्लिगेट पैरासाइट्स को हम समझते हैं क्या है कि ये क्या होते हैं, दूसरों पे टोटली डिपेंड होते हैं, होस्ट पे। अब ऐसे समझिए कि ये हमारा जो virus है यहाँ बना रहे हैं, तो ये ना टोटल एक तरह से समझिए कि ये हमारा नॉन लिविंग थिंग्स होता है जब तक ये किसी होस्ट के टच में नहीं आता। और होस्ट यहाँ हम बोल सकते हैं कोई लिविंग बींग्स है, और लिविंग बींग्स जैसे हम ह्यूमन हो गए, एनिमल्स हो गए, कोई प्लांट हो गए, बैक्टीरिया हो गए, तो ये आप खुद ही समझिए कि virus इतना खतरनाक होता है कि ये बैक्टीरिया को भी नहीं छोड़ता, बैक्टीरिया को भी ये अपना इन्फेक्शियस कर देता है और बैक्टीरिया को भी मारने की क्षमता रखता है। बैक्टीरिया खुद एक मतलब डिसीज कॉज बनता है बीमारियों का, उसको भी ये क्या करता है, मारने की दम रखता है। इसलिए बैक्टीरिया virus बहुत ज़्यादा डेंजर होते हैं। लेकिन ये ऐसे मतलब नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं, मतलब इनमें कोई भी जान वान कुछ नहीं होती है, ये होते हैं जब तक ये किसी लिविंग बींग्स के कॉन्टैक्ट में नहीं आ जाते। जैसे ये कोई एनिमल है, ये हमारा क्या है, virus है, ये ऐसा ही रहेगा, इसमें डीएनए आरएनए कुछ भी ग्रोथ नहीं होगी, कुछ भी नहीं होगी। जैसे ये इसके टच में आएगा ये हमारा एक्टिवेट हो जाता है, और एक्टिवेट होने के बाद फिर ये सारे काम कर लेगा, फिर ये अपने आप को दुगनी तिगनी रफ्तार से बहुत ज़्यादा मैं क्या करने लगेगा, रिप्रोड्यूस करने लगेगा और बहुत ज़्यादा ग्रोथ करने लगेगा और इस होस्ट को खा जाएगा, मार देगा। ये होता है हमारा virus. अब हम यहाँ पे समझ गए virus हमारा नॉन लिविंग थिंग्स होता है जब तक वो किसी लिविंग सेल के अंदर ना एंटर कर जाए। ठीक है फ्रेंड, अब जो हमारी virus होती है, जो virus के बारे में हम स्टडी करते हैं उसको हम वायरोलॉजी बोलते हैं। और एक और है कि जो virus हमारा मतलब कंप्लीट तैयार है, जैसे हमारा ये virus है, ये हमारा कंप्लीट तैयार है, इसके बाद डीएनए है, आरएनए है, और जो हमारी ये बाहर की लेयर है, प्रोटीन है, ये बिल्कुल मतलब तैयार है किसी होस्ट पे अटैक करने के लिए। तो उस virus को हम यहाँ पे बोलते हैं वायरियंस। वायरियंस यहाँ पे आप ये वर्ड याद रखिए, मतलब सारा कुछ है, कंप्लीट है, लड़ने के लिए तैयार है। ठीक है, अब morphology हम इसकी देख लेते हैं। तो on the basis of their morphology viruses divided into three types. ये तीन टाइप्स में डिवाइड होती है हमारी morphology के बेस पे। पहला हमारा हेलिकल virus है जिसको हम रॉड शेप virus बोलते हैं, दूसरा हमारा पॉलीहेड्रल है जिसको हम आइकोसाहेड्रल virus बोलते हैं, और तीसरा हमारा कॉम्प्लेक्स virus है जो हमारे मतलब कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर के कारण हम इसको ये बोलते हैं। तो हमारा पहला है हेलिकल virus, तो इसको हम बोलते हैं रॉड शेप्ड लाइक स्ट्रक्चर होता है। मतलब आप यहाँ देखिए, एक जैसे ये हमारी कोई लंबी रॉड है ऐसी सीधी, इस रॉड की तरह ये हमारे स्ट्रक्चर होते हैं। आगे कहते हैं they have capsid made from over thousand molecules of single type of protein arrange in a helix. मतलब यहाँ पे आप ये देख रहे हैं, ये हमारी जो संरचना है इसको हम बोलते हैं हेलिक्स, और ये हेलिक्स बहुत ज़्यादा मतलब थाउजेंड बहुत ज़्यादा तरह की हेलिक्स से मिलके बनी होती है। और जो हमारी पूरी बाहर की लेयर होती है virus की, जो हमने यहाँ देखी थी, ये बाहर की लेयर, इसको हम क्या बोलते थे, प्रोटीन बोलते थे, कैप्सिड। तो ये कैप्सिड होती है वो हेलिक्स के जरिए मिलके बनी होती है, ये हेलिक्स है, इनमें ये बनी होती है। ये हमारे यहाँ पे सिंपल है। अब इसके में जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो क्या होता है, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए। अब सिंगल स्टैंडर्ड यहाँ पे आप क्या समझते हैं, आपने एक चीज़ यहाँ देखी होगी कि जो हमारा आरएनए होता है वो ऐसा होता है और जो हमारा डीएनए होता है वो ऐसा होता है।
तो जो ये एक है इसको हम बोलते हैं स्ट्रैंडेड, ठीक है। तो हमारा आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, और इसमें जो डीएनए होता है वो भी हमारा सिंगल स्ट्रैंडेड होता है virus में, क्योंकि virus डेवलप नहीं होता है, इसमें सेल की एब्सेंस होती है। तो यहाँ पे क्या है, हमारा सिंगल स्ट्रैंड आरएनए होता है, कुछ कभी कभी मतलब कुछ कुछ सेल में यहाँ पे डीएनए भी प्रेजेंट होता है, आरएनए नहीं होता। तो कोई एक ही होगा, लेकिन इतना याद रखना होगा कोई एक ही, ठीक है। एग्जाम्पल इसके क्या, रेबीज viruses हो गए और तंबाकू मोज़ेक viruses, ये वही virus है, ये मतलब तंबाकू मोज़ेक, इसके अंदर जो हमारा virus लगा था डिसीज, इसी के द्वारा क्या होता है हमारे virus की खोज हुई थी। तो ये हमारा है, इसका स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं। ये हमारा बाहर बाहर पूरा हेलिक्स टाइप है, अंदर हमारा ये मतलब इसके अंदर फ्यूज़ होते हैं। जैसे आप ये मान लीजिए ये कोई पेन है, इसके अंदर जो रिफिल होती है, तो आप उस रिफिल को मानिए कि हमारा वो न्यूक्लिक एसिड है, और जो बाहर का पूरा हमारा कैप है, पूरा ढक्कन, उसको हम बोल सकते हैं यहाँ पे हेलिक्स टाइप स्ट्रक्चर। और ये हमारा सिंपल तंबाकू मोज़ेक virus का एक स्ट्रक्चर है। यहाँ पे ये हमारी बाहर हेलिक्स टाइप पूरी बन रही है और अंदर हमारा ये आरएनए है, इसमें हमारा आरएनए होता है, कहीं कहीं डीएनए होता है, कहीं कहीं आरएनए होता है। दूसरा हमारा है पॉलीहेड्रल virus है, जिसको हम आइकोसाहेड्रल viruses भी बोलते हैं। अब ये क्या होते हैं, हमारे राउंड शेप virus होते हैं, जिसको हम स्पेरिकल शेप भी बोलते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे, इसको हम स्पेरिकल viruses भी बोलते हैं। तो इसमें होता क्या है, इसका मतलब कि जो आइकोसाहेड्रल मीन, इसका मतलब है कि बीस साइडेड वाला फेस, मतलब जो हमारे स्पेरिकल शेप बनी है, इसमें ये आप देख रहे हैं यहाँ पे ट्रेपेजियम, एक सॉरी ट्राइंगल है, इक्विलेटरल ट्राइंगल, यहाँ पे ये शेप साइज इक्वल बना नहीं है, लेकिन ये इक्विलेटरल ट्राइंगल के फॉर्म में होते हैं, मतलब तीनों ये जो बनेंगी हमारी वो इक्वल होंगी। और ये ऐसे बनते हैं कि इसकी जो ये फेस दिख रहे हैं one two three four five six seven, अभी यहाँ पे हमें एट दिख रहे हैं, लेकिन ये फेस कितने होंगे, ट्वेंटी होंगे। तो इससे हम बोलते हैं आइकोसाहेड्रल मीन्स। और ये ट्वेंटी होंगे और इसमें भी हमारे ये ऐसी संरचना आपको दिख रही है, और ये ट्वेंटी से ज़्यादा भी हो सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं पॉलीहेड्रल। मोस्टली इसको पॉलीहेड्रल भी बोला जाता है। तो ये एक रफली हमारा स्ट्रक्चर है, इसको रफली स्पेरिकल अपीयरेंस इस पर छप के आते हैं। एग्जाम्पल इसके क्या है, एडिनो virus है और एक है पोलियो virus. पोलियो virus आपने सुना ही होगा, पोलियो मार जाता है, लकवा वगैरह हो जाते हैं ना, तो वो पोलियो virus भी हमारा ये होता है स्पेरिकल virus वाला। आपको फ्रेंड्स कुछ नहीं करना, सिंपल ये स्ट्रक्चर याद रखना है, इसको बना देना है। दो बातें इसके बारे में बतानी है। तीसरा हमारा है कॉम्प्लेक्स viruses. तो ये हमारा क्या होता है, टेडपोल लाइक स्ट्रक्चर होता है। टेडपोल आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक है इसकी गर्दन हेड और एक है इसकी टेल पूंछ की तरह है, और इसके पैर भी यहाँ पे निकले हुए हैं। देखने में थोड़ा खतरनाक है और कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, इसीलिए इसका नाम है कॉम्प्लेक्स viruses. मतलब ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगते हैं। होता क्या है यहाँ पे देखिए, एक मतलब हमारा हेड होता है जो हेक्सागोनल होता है, इसके अंदर हमारा डीएनए भरा होता है। फिर यहाँ पे कॉलर के साथ हमारी अटैच है यहाँ पे टेल जो हमारी मेन है टेल। फिर इसके कुछ यहाँ पे हमारे ये लगे हुए हैं टेल फाइबर हैं जो इसकी पैर कह सकते हैं। उसके बाद ये हमारी पिन है और यहीं से हमारा जो virus है अटैक करेगा, मतलब कहीं पे जो जाएगा ऐसे आप समझ के ऐसे डालिए तो ये पिन के द्वारा हमारा अटैक करेगा और यहाँ से जो डीएनए मैन है वो उसके अंदर होस्ट के अंदर रिलीज कर देगा। इसका मेन एग्जाम्पल है बैक्टीरियोफेग। ठीक है फ्रेंड, ये हमारे हो गए morphology के आधार पे। अब हम अपने देखेंगे classification जो है होस्ट के आधार पे, मतलब होस्ट हमारे ये सभी को अटैक करता है। तो पहला हमारा एनिमल viruses होते हैं जो एनिमल को अटैक करते हैं, दूसरे हमारे प्लांट viruses होते हैं, तीसरे हमारे होते हैं बैक्टीरियल viruses जिनको हम बैक्टीरियोफेग्स भी बोलते हैं। तो हमारा एनिमल virus क्या है कि they parasite on animal and cause disease cause disease on them. मतलब क्या है कि ये virus वो होते हैं जो एनिमल्स में मतलब जाके बीमारी क्रिएट करते हैं और ये हमारे इनके पास डीएनए भी हो सकता है और आरएनए भी हो सकता है। दे कंटेन बोथ डीएनए और आरएनए। इसका बोथ यहाँ लगा है तो इसका मतलब ये मत समझिए कि डीएनए और आरएनए दोनों होगा। इसका मतलब ये है कि या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, ये किसी एक पर्टिकुलर को नहीं रखता। इसके बाद ये हमारे जेनेटिक मटेरियल है, ये हमारे कॉज क्या करते हैं, जैसे पोलियो, हेपेटाइटिस, एड्स और भी बहुत सारी बीमारियों को ये कॉज करते हैं। और ये एनिमल virus है, इसके अंदर ही जो हमारे ह्यूमन बीइंग के virus हैं वो भी इसी के अंदर आते हैं। तो अब कोरोना virus एक नया इसमें हम जोड़ सकते हैं। उसके बाद दूसरा हमारा है प्लांट viruses. तो प्लांट viruses में क्या होते हैं कि ये इन्फेक्ट करते हैं प्लांट्स वगैरह को। जो हमारे प्लांट होते हैं, प्लांट्स कैसे, जैसे पटेटो हो गए, आलू वगैरह की सब्जी, शुगर कैन की खेती, गन्ने की खेती और तंबाकू वगैरह, इन चीज़ों को ये क्या करते हैं, इन्फेक्ट करते हैं। और इनके पास सिर्फ आरएनए होता है, जो हमारे जेनेटिक मटेरियल होता है उसमें डीएनए आरएनए को ये होता है। तो जो प्लांट virus होते हैं जो प्लांट पे इफेक्ट डालते हैं उनके पास सिर्फ आरएनए होता है। डिजीज़ क्या करते हैं ये तंबाकू मोज़ेक virus, ये हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट और वैसी डिजीज़ है, टीएमवी बोलते हैं, और इसी के द्वारा हमारी क्या हुई थी, virus की खोज हुई थी। तीसरा हमारा क्या है, बैक्टीरियोफेग, इसको हम बोलते हैं बैक्टीरिया पे अटैक। मतलब क्या है कि virus है वो दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया पे भी अटैक करता है और बैक्टीरिया को भी मार देता है। तो हमारा क्या है कि virus infect on bacteria and cause disease on bacteria. इनके पास सिर्फ डीएनए होता है जेनेटिक मटेरियल के रूप में। और कौन से बैक्टीरिया पे करते हैं, जैसे ई कॉलाई, हमने ये पढ़े थे पहले बैक्टीरिया, जब हमने डिफरेंस पढ़े थे इम्बिस टेस्ट में, तब हमने देखा था ई कॉलाई जाम के जो बैक्टीरिया होते हैं एंटीरियो एंटीरियो फैमिली के, उन बैक्टीरिया पे जाके ये हमारे अटैक करते हैं ये वाले virus, जो हमारे बैक्टीरियल virus होते हैं बैक्टीरियोफेग्स। और इसका एग्जाम्पल आप यहाँ पे अभी थोड़ी देर पहले देख ही चुके हैं, ये है हमारा बैक्टीरियोफेग, खतरनाक है, यही हमारा virus पे जाके इफेक्ट पड़ता है। इसके बाद हम पढ़ते हैं रेप्लिकेशन या रिप्रोडक्शन ऑफ viruses. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम एक कॉमन मतलब कॉमन रेप्लिकेशन देखेंगे कि virus जनरली कैसे ग्रो करता है। वैसे ये हमारे अलग अलग होते हैं, virus के लिए अलग होते हैं, डीएनए के अलग होते हैं, आरएनए के अलग होते हैं, तो उनको हम कभी सिलेबस complete होने के बाद एक्स्ट्रा कभी पढ़ेंगे हम। तो चलिए अब हम ये देखते हैं जनरली क्या है। तो यहाँ पे क्या है कि for replication of viruses host is necessary.
अब हमने यहाँ पहले ही पढ़ा था कि जो हमारा virus होता है वो मतलब एक तरह से नॉन लिविंग थिंग्स होता है, जब तक वो किसी होस्ट पे अटैच ना हो जाए, मतलब कोई लिविंग बींग्स पे, तो वो अपने आप को ग्रो भी नहीं कर सकता। तो उसको क्या चाहिए, एक होस्ट चाहिए, मतलब एक लिविंग थिंग्स चाहिए जिसके द्वारा वो ग्रो कर सके। होस्ट कौन हो सकते हैं, या तो बैक्टीरिया या प्लांट या एनिमल। मतलब आप ये जानते हैं जैसे कोरोना virus है तो वो तब तक मरा हुआ है जब तक वो किसी लिविंग बींग्स के टच में ना आ जाए। जैसे हम लोगों की बॉडी में आया, बॉडी में आने के बाद वो ना डब-, रिप्लिकेट, रेप्लिकेट करने लगता है और अपनी संख्या को बढ़ा लेता है बहुत ज़्यादा, इसीलिए वो इतना ज़्यादा डेंजरस होता है। इसके बाद क्या है कि when virus infect on host cell, जैसे ही उसने होस्ट सेल को इन्फेक्ट किया, वो क्या करते हैं, होस्ट सेल जो लिविंग बींग्स है उसको वो रैपिडली प्रोड्यूस करने लगता है थाउजेंड ऑफ आइडेंटिकल कॉपीज, मतलब बहुत ज़्यादा कॉपीज। रेप्लिकेशन का मतलब ही होता है कि कोई ओरिजिनल है उसकी डुप्लीकेट कॉपी बनाना। स्टेप क्या है रेप्लिकेशन के या रिप्रोडक्शन वो देखते हैं। पहला हमारा अटैचमेंट है, उसमें हमारा क्या होगा, अटैच होगा। दूसरा हमारा पेनिट्रेशन है जिसमें एंट्री लेगा। तीसरा हमारा अनकोटिंग है, बायोसिंथेसिस है, इसमें हमारी देखते हैं अभी। और चौथा हमारा असेंबली है जिसमें मैच्योरेशन है यहाँ पे। और लास्ट हमारी है रिलीज, वो हमारा निकलेगा। तो कैसे एक एक करके हम सभी को समझ लेते हैं। पहला हमारा अटैचमेंट है, तो इसमें क्या हो रहा है आप यहाँ पे समझिए कि जो हमारा बैक्टीरिया है ये हमारा कोई भी जो होस्ट सेल उसको मिल गया है उसके साथ क्या करेगा, वो अटैचमेंट कर लेगा। आप यहाँ पे समझिए, जैसे हमारा ये है कोई होस्ट सेल और यहाँ पे हम ये समझ लेते हैं ये हमारा है बैक्टीरिया। तो पहला स्टेप क्या कहता है, ये इस पे आके अटैच करेगा। तो हमारा क्या हो गया कि ये हमारा होस्ट सेल है और ये इसने क्या किया, यहाँ पे जाके अटैच हो गया, चिपक गया। रिसीवर इनके सब बने होते हैं सेल वगैरह के। पहला हमारा सिंपल ये है। दूसरा हमारा है पेनिट्रेशन। पेनिट्रेशन का मतलब क्या होता है, एंट्री करना, मतलब छेद किसी को कहते हैं ना, पेनिट्रेट होना, आगे जाना, एंट्री करना। तो दूसरे स्टेप में क्या होगा, ये virus हमारा इसमें एंट्री करेगा। तो हमारा जैसे ये है, अब एंट्री ये दो तरीके से करता है, या तो ये जैसे हमारे जो बैक्टीरियोफेगस वगैरह होते हैं उसमें क्या होता है, डीएनए को ये अंदर पहुंचा देते हैं। दूसरा क्या है कि ये पूरा अपने आप को अंदर पहुंचे। तो कैसे, जैसे इसके अंदर भी हमारे जो अंदर मटेरियल तो होता ही है, जो हमारा ये होस्ट सेल है। अब क्या हुआ, ये virus जैसे ही हमारे यहाँ पे अंदर जाएगा तो ये इस फॉर्म में जाएगा, तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना, इसका एक तरह से इस पर एनवलप सा बन जाएगा थोड़ी देर के लिए, जो जाके बाद में हट जाएगा और हमारा जो ये है बैक्टीरिया है, जो हमारा virus है, वो इस फॉर्म में यहाँ अंदर पहुँच जाएगा। और इसके पास पहले से हमारे क्या होते हैं, कुछ जो होस्ट सेल है उसके पास भी हमारे वो होंगे डीएनए आरएनए, ये सारी चीज़ें। तीसरा हमारा है अनकोटिंग। अब यहाँ पहुँचने के बाद इसने ये चीज़ हमारी हटा दी और ये पूरा मतलब जितना कुछ है हमारा सब कुछ डिफरेंस अलग अलग हो जाता है हमारा जो virus है। और virus के जो डीएनए है ऐसे करके, जैसे ये हमारा पूरा virus था जहाँ पे हम देख रहे थे, ये virus है हमारा, ये virus है, ये virus है। तो अनकोटिंग का मतलब क्या है कि ये virus सारा कुछ अलग हटा के और जो न्यूक्लिक एसिड है, मेन डीएनए या आरएनए है, उस चीज़ को ये क्या करेगा, इसमें रिलीज कर देगा म्यूटेशन के अंदर। तो जैसे ये हमारा है यहाँ पे, तो ये हमारा इस सेल के मतलब सेल में ना, और इसने क्या किया अपने ये जो डीएनए या आरएनए जो भी इसके होंगे अलग अलग सेल के होते हैं, वो इसने यहाँ पे क्या किया, छोड़ दिए। अब क्या होगा, बायोसिंथेसिस। इसमें क्या होता है, जेनेट जीनॉन रेप्लिकेशन होती है। मतलब अब जो ये हैं हम देखते हैं दो तरीके के होंगे, या तो डीएनए के होंगे, डीएनए वाले जो virus हैं, या आरएनए के होंगे जो आरएनए वाले virus हैं। तो जो डीएनए वाले virus हैं वो क्या करते हैं, वो इनकी प्रोटीन और एंजाइम के साथ मिला के और एक एडिशनल डीएनए बनाते हैं जो मैसेंजर के द्वारा ट्रांसक्राइब हो जाता है। ट्रांसक्राइब का मतलब क्या है, आगे पहुंच जाता है। तो ये virus क्या करेंगे, जो डीएनए या आरएनए है वो इसके साथ अटैच हो जाएंगे। यहाँ पे आप बड़े में देखिए, जैसे ये हमारा है होस्ट सेल है, तो इसके होस्ट सेल के ये हमारे ऐसे आ रहे हैं, यहाँ पे देखिए ये, अब ये क्या करेगा, बीच बीच में यहाँ पे देखिए ये ऐसे ऐसे जुड़ के और इस कंप्लीट बना देगा पूरे को, ऐसे जुड़ के हमारा ये क्या हो जाएगा, जो हमारे virus के हैं वो यहाँ बीच बीच में जाके जुड़ जाते हैं। और फिर क्या करेंगे, अब इसके साथ क्या होगा, ये हमारे डीएनए आरएनए जो और डीएनए आरएनए बनाते हैं वही यहाँ पे होने लगेंगे, और डीएनए आरएनए हमारे बनने लगेंगे बनने लगेंगे और जो हमारी बायोसिंथेसिस कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद हमारी क्या है, चौथी है असेंबली मैच्योरेशन। इसमें अब क्या होगा, जो इसने बाकी सब चीज़ है तो यहाँ पे ये डी न्यूक्लिक एसिड अलग आ गया था, बाकी कैस्पेड जो है हमारी कैस्मोर ये सब चीज़ हमारी अलग हो गई थी, वो चीज़ वापस फिर से जुड़ जाएंगी। तो हमारी सेकंड लास्ट स्टेज में क्या होगा, ये हमारी वापस जुड़ जाएंगी और हमारा जो बैक्ट virus था वो हमारा कंप्लीट यहाँ पे तैयार हो जाएगा। ये हमारा कंप्लीट virus तैयार हो गया। अब लास्ट स्टेज में हमारी आती है रिलीज, मतलब इसमें क्या होगा, अब हमारे virus को बाहर निकलना है इससे। तो दो तरीके हैं, या तो वो इसको मतलब वर्स्ट कर देगा, यहाँ संख्या बढ़ जाएगी तो इसको मतलब ख़त्म कर देगा, तोड़ फोड़ देगा इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन को और बाहर निकल जाएगा, जिससे क्या हो जाएगा, हम आप यहाँ पे देखिए ये हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को तोड़ दिया, इसको हम लाइसिस बोलते हैं और हमारा ये बाहर निकल गया। दूसरा क्या है, वो यहाँ से निकलेगा तो जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसको बना लेगा वो अपनी एनवलप, और ये एनवलप बना लेगा। जैसे ये हमारे बाहर निकले तो इसने एज ए एनवलप बना लिया और बाहर जाके इस एनवलप को ख़त्म कर देता है। अब इन दोनों में होता क्या है, जो लाइसिस है जिसमें हमारे ये इसको होस्ट सेल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन को ख़त्म करके बाहर आ रहा है, इसमें हमारा जो होस्ट सेल है वो मर जाता है। पहला ये है। दूसरा हमारा जो है, जो बडिंग है, जिसको हम बडिंग बोलते हैं, उसमें क्या है, हमारा प्लाज होस्ट सेल है उसको कुछ नहीं होता है, वो हमारा सही सलामत रहता है और हमारे जो virus है वो यहाँ रेप्लिकेट होकर बाहर निकल आते हैं। ये हमारा सिंपल यहाँ तक था। तो यहाँ पे हमारा ये आप आई होप आप लोगों को ये समझ आ गया होगा, नोट्स आपको मिल ही जाएंगे। अब हमारा लास्ट यहाँ पे cultivation of viruses. अब कल्टीवेशन virus क्या है, अब virus हमारे क्या थे, ऑब्लिगेट पैरासाइट्स थे, मतलब हम क्या कर सकते हैं कि virus को हम कल्चर मीडिया या इन चीज़ों में नहीं बना सकते, तो हमें virus के लिए क्या करना पड़ेगा, कुछ अलग। तो virus के लिए हम यहाँ पे दो तरीके देखते हैं। पहला हमारा है लेबोरेटरी एनिमल्स। लेबोरेटरी एनिमल्स क्या है, it is the one of the oldest method for cultivation of virus. Virus की कल्टीवेशन के लिए सबसे पुराना मेथड है ये। और इसमें करते क्या है, जैसे हम रैबिट हो गए, गिनी पिग्स हो गए, गिनी सुअर हो गए, चूहे हो गए, फेरेट्स हो गए, इन सबको क्या करते हैं, इन सबके ऊपर virus को अप्लाई करते हैं। फिर the growth of virus in inoculated animal may be indicated by death, disease और विजिबल लीजन। अब इन जानवरों पे जब virus हमने अप्लाई किया तो या तो वो मर जाएंगे, इससे हमें उनके बारे में जानकारी मिलेगी, या उनको कोई डिजीज़ हो जाएगी, बीमारी हो जाएगी, इस चीज़ से हमें जानकारी मिलेगी, या उनके कुछ घाव दिखने लगेंगे, जैसे हाथ पे हमने कोई फंक्शन लगा दिया, कुछ भी हमारे चोट लग गई तो यहाँ हमें लीजन दिखाई देंगे, कोई घाव दिखाई देंगे, जिससे हमको पता चलेगा कि उस virus ने क्या इफेक्ट डाला, और फिर हम उसके द्वारा क्या कर सकते हैं, स्टडी कर लेते हैं virus के बारे में। ये हमारा है सिंपल लेबोरेटरी एनिमल। दूसरा हमारा है एम्ब्रियोनेटेड एग, मतलब क्या है, एक एम्ब्रियोनेटेड एग होता है जिसमें मतलब क्या है, जो एग है उससे हमारी मुर्गी का बच्चा निकलने वाला है, मतलब उसमें जो हमारे चिक एम्ब्रियो है वो उसमें फॉर्म हो चुकी है। उसके बाद हम इसमें क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं जो हमारे फर्टाइल चिकन एग है उसको इंक्यूबेट फॉर पंद्रह, पाँच से बारह दिन, मतलब हमने उसमें अप्लाई करते हैं, फिर हम उससे पाँच से पाँच से लेके बारह दिन तक हम उसको रख देते हैं। उसके बाद उसकी जो ओपनिंग होती है जहाँ से हमने एग जो virus डाला है उसको हम पैराफिन वैक्स से क्लोज कर देते हैं सील। एग को फिर हम रख देते हैं छत्तीस डिग्री सेल्सियस पे पाँच से बारह दिन के लिए, ये हमें हो गया। उसके बाद हम उसको उतनी देर के लिए रखते हैं जब तक उसमें मतलब virus जो है ग्रोथ ना कर जाए। तो virus की ग्रोथ के बाद फिर हम चेक करते हैं कि अगर virus ने क्या किया, इस चिक एम्ब्रियो को मार दिया, मतलब अगर इस चिक एम्ब्रियो को ये मार देता है तो ये अपने सबूत पैदा करता है कि हाँ virus इसके अंदर है, और फिर वो कुछ एक्टिविटीज़ के अंदर करेगा। तो इस चीज़ से हमको पता लग जाता है कि कौन सा virus है, कैसे है, क्या है। जैसे अब यहाँ पे हम देखते हैं कि अगर virus हमारा इस जगह एक्टिविटी करता है योल्क सैक में, तो हम मानते हैं कि जो हमारा virus है वो क्लेमेडिया है, रिक्सेडिया और वेस्ट नीली viruses है। दूसरा अगर हमारा यहाँ पे करता है, एलेंटिक कैविटी में करता है, तो हमारा कौन सा है, यहाँ पे स्मॉल पॉक्स हैं और हर्पिस सिम्प्लेक्स हैं। यहाँ पे हमारा करता है अगर इधर तो येलो फीवर है और रेबीज viruses हैं। अगर एमनियोटिक कैविटी में करता है तो हमारा कौन सा इन्फ्लुएंजा है और पंप्स है। तो ये हमारे सिंपल हैं फ्रेंड्स। और हमारा तीसरा एक और है सेल कल्चर के बारे में, तो वो मैं आपको नोट्स इसके साथ आपको ऐड कर दूंगा जिससे आप उनको भी लिख के समझ सकते हैं। तो यहीं तक थी आज की हमारी वीडियो। तो I hope आप लोगों को virus के बारे में सारा कुछ समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपको कोई भी डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.